hello doston, आज हम बनाने वाले हैं कद्दू की सब्ज़ी। इसे जो है कद्दू कहते हैं, छोटा सा कद्दू है ये, और इसे कहते हैं कुमड़ी। और इसका जो है फाणू भी बनाया जाता है उत्तराखंड में, और इसकी हम अभी सब्ज़ी बनाएंगे दोस्तों। ये देखिए कुछ सब्ज़ी मैंने काट दी है और कुछ सब्ज़ी मैं अभी काट रही हूँ। ये देखिए इसमें जो है छोटे छोटे से कद्दू भी लगे दिख रहे होंगे आपको I think. तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं सब्ज़ी को काटना, तो वीडियो में पूरा बने रहिएगा। चलो।
hello doston, स्वागत करती हूँ मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल में। ये देखिए दोस्तों, ये हमारे गांव की सब्जी है, कद्दू की सब्जी। तो I think सभी लोगों ने खाई होगी, शहर में, बाज़ार में, गांव में सभी लोगों ने खाई होगी। लेकिन दोस्तों जो गांव की सब्जियों का स्वाद होता है उसका क्या ही कहना। ये देखिए अभी मैं बना रही हूँ कद्दू की सब्जी, और जो मेरे हाथ में आप ये ग्रीन ग्रीन कलर के देख रहे हैं, ये भी जो है कद्दू की ही शाखाएं रहती है। इसे जो है कुमड़ी कहते हैं हमारे हिमाचल में, और उत्तराखंड में इसे पता नहीं क्या कहते हैं, लेकिन इसका जो है उत्तराखंड में फाणू भी बनाया जाता है, बहुत ही टेस्टी रहता है दोस्तों। यहाँ पे जो है सब्जी भी बनाई जाती है इस चीज़ की। ये देखिए अभी तो मैं सब्जी बना रही हूँ, और इस तरह से इसके रेशे निकालने पड़ते हैं बाहर से, ताकि ये जो है नरम नरम पोर्शन जो है इसमें अंदर से बच सके। बाहर से जो छिलके रहते हैं दोस्तों, इसके जो रेशे से निकलते हैं वो बहुत सख्त से होते हैं खाने के लिए, इसलिए उनको निकालने से जो है सब्जी और भी नरम और अच्छी टेस्टी बनती है दोस्तों। ये देखिए वो मैंने निकाल दी है और मैं अभी काट रही हूँ सब्जी। इस तरह से निकालने होते हैं। ये देखिए दोस्तों किस तरह से निकल जाते हैं, और आपको ये बेल बेल सी दिख रही है, इन्हें भी निकालना पड़ता है। इन ये जो है दोस्तों कड़वे रहते हैं, अगर हम इन्हें ऐसे ही काट देते हैं तो ये कड़वापन आ जाता है सब्जी में। ये कद्दू है, छोटे छोटे कद्दू, ये जो है सब्जी के लिए बहुत ही टेस्टी रहते हैं और हेल्दी और पोषण पौष्टिक भी रहते हैं दोस्तों। ये देखिए विहान उल्टे काम कर रहा है, ट्राइपॉड को छेड़ रहा है दोस्तों। ये देखिए कद्दू काट रही हूँ मैं यहाँ पे, बहुत ही नरम है। ये देखिए आपको पता चल रहा होगा काटने से कितनी इजीली कट जा रहा है। और इसके पोष अंदर का पोर्शन जो है हमें निकालना होता है दोस्तों, ताकि जो बीज वगैरह रहते हैं वो निकल जाते हैं इजीली और सब्ज़ी अच्छी होती है खाने में। ये देखिए दोस्तों, आज मैं आपके साथ जो है काटने से लेके सब्ज़ी बनाने तक शेयर करूँगी, इसकी सब्ज़ी किस तरह से बनानी है।
तो दोस्तों सब्ज़ी काट ली है हमने सारी, अब इसे ले जाते हैं अंदर और फिर बनाएंगे इसकी सब्ज़ी। ये देखिए।
ये देखिए दोस्तों हमारी सारी सब्जी कट के बिल्कुल रेडी हो गई है। ये देखिए इस तरह से काट रही हूँ, कितना नरम सा ये काट कटने के लिए है और इजीली कट जा रहा है। तो चलो फिर इसे अंदर की ओर ले चलते हैं हम सीधा। और ये जो एक्स्ट्रा बचा हुआ है जो हमने निकाल रखा है इसे, ये जो है गाय के काम आएगा चोकर में डालने के लिए, जिसे कंचौनी कहते हैं हमारे उत्तराखंड में। और ये देखिए दोस्तों आज तो बहुत ही मज़े आने वाले हैं इस सब्ज़ी को खा के। तो चलो फिर अंदर रखते हैं तब तक, उसके बाद जो है इसे बनाने की प्रक्रिया जो है शुरू करेंगे।
<clears throat> तो चलो दोस्तों किचन की ओर चलते हैं। ये देखिए अब इसे कढ़ाई में सबसे पहले हमें डाल देना है और नमक डाल देंगे हम, थोड़ा सा पानी डाल देंगे, पहले इसे पका लेंगे अच्छे से। और ये देखिए थोड़ी देर रखने के बाद जो है पंद्रह मिनट रखने के बाद इस तरह से हमारी सब्ज़ी जो है नरम थी तो जल्दी इजीली कुक हो गई है। ये देखिए दोस्तों, और छौंका वौंका इसके बाद मारने के बाद जो है बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनी थी दोस्तों, बहुत ही टेस्टी।